वेलकम बैक दोस्तों। तो आज हम आपके लिए एक बड़ी अपडेट लेके आए हैं। अपडेट कह लो या उसको न्यूज़ कह लो। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं, आपको देख रहा होगा कि मार्केट में इतना बड़ा डंप फिर से आया है, 3.6 से मार्केट डाउन है और जो total global crypto market cap है वो 1.95 ट्रिलियन हो गया है, 2.5 के समथिंग था। और दोस्तों आप देख सकते हो बिटकॉइन का करंट प्राइस है 43.084 थाउजेंड और दोस्तों ये 2.3 से पंप होके डाउन हुआ है। पहले दोस्तों ये पंप हुआ था, फिर इसमें डाउनफॉल आया है। इथेरियम 4.17 से डाउन है और देख सकते हो आप दोस्तों ज़्यादातर है मार्केट में रेड रेड छाया हुआ है। सोलाना तो सेवन सिक्स पॉइंट फाइव सिक्स से डाउन है। तो दोस्तों आप देख सकते हो अच्छा खासा इसमें डंप आ गया है मार्केट में फिर से एक बार। तो दोस्तों हम बात करने वाले हैं कि ये डंप क्यों आ रहा है और आगे भी ये और ज़्यादा डंप आएगा या थोड़ा बहुत मार्केट ग्रो करेगा। तो दोस्तों हम बात करने वाले हैं आज की कुछ न्यूज़ के बारे में। तो दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ, आपको मेरी स्क्रीन पर दिखेगा। तो दोस्तों ये टाइम्स ऑफ इंडिया की ऑफिशियल साइट है। इस पर देखो दोस्तों जो आरबीआई के चीफ हैं उन्होंने क्लियर आज वार्निंग दी है। तो दोस्तों मैं स्टेटमेंट आपको पढ़ के हिंदी में एक अच्छे तरीके से पूरा इसको एक्सप्लेन करूंगा और जो भी इन्होंने पॉइंट्स दिए हैं, अपने जो भी विचार रखे हैं, वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों इन्होंने स्टेटमेंट दिया है, warning Indians against crypto currencies, RBI chief says tulip have more value. तो दोस्तों इन्होंने क्लियरली ही बोला है कि जो इन्वेस्टर हैं उनके लिए ये वार्निंग है। और दोस्तों इन्होंने बोला है कि जो cryptocurrency है उसका कोई आधार नहीं है, मतलब कि जो cryptocurrency है वो जो इनकी एक इकोनॉमिक वैल्यू है, तो दोस्तों ये उस पर बहुत बड़ा असर डालती है, इससे ये सेफ नहीं है। इसकी वजह से इन्होंने उस पर टैक्स लगाया था थर्टी परसेंट का और एक परसेंट उन्होंने टीडीएस भी लगाया था जो ट्रांजैक्शन लगेगा। तो दोस्तों ये गवर्नर हैं हमारे आरबीआई के शक्तिकांत दास, इन्होंने ये बोला है क्योंकि दोस्तों इन्होंने कहा है it is threat to macroeconomic and financial stability. ये कोई मतलब दोस्तों ये एक जो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी है उसको ख़राब कर रही है, इसका कोई रिकॉर्ड नहीं है गवर्नमेंट के पास। लेकिन दोस्तों मैं कहना चाहूँगा पता नहीं इनको क्या दिक्कत है, इन्होंने टैक्स भी लगा दिया। और दोस्तों इनका कहना है ये बहुत जल्दी जैसे इन्होंने बिल पारित किया था उसी तरीके से जो हमारी सीतारमन जी हैं वो एक बिल पे बात कर रही हैं और ये cryptocurrency के लिए एक नया बिल और लागू करने वाले हैं। तो दोस्तों इसकी वजह से मार्केट में बहुत बड़ा डंप देखने को मिला है। और दोस्तों एक सबसे लास्ट थिंग, ये सारा जो खेल है ये इसलिए किया जा रहा है दोस्तों, इन्होंने साफ लिखा है कि ये जो डिजिटल करेंसी है ये उस पर बात कर रहे हैं करीबन एक डेढ़ साल से। तो दोस्तों ये खुद का एक डिजिटल करेंसी लॉन्च करने वाले हैं सीबीडीसी। अब दोस्तों कुछ सोचो, अगर ये अपना लॉन्च कर देंगे तो दोस्तों उसे कौन लेगा, इसलिए इनको ज़्यादा दिक्कत है। इसलिए और जो नॉर्मल करेंसी है उन्हें बैन करके अपना जो कॉइन है उसे लॉन्च करना चाहते हैं। तो दोस्तों यही एक कारण था कि बहुत बड़ा डंप आ रहा है, क्योंकि दोस्तों ऐसा होता है कि जो इन्वेस्टर्स हैं दोस्तों वो घबरा जाते हैं और पैनिक सेल करना स्टार्ट कर देते हैं। तो दोस्तों आप पैनिक सेल ना करें, ये गवर्नमेंट का हर साल का रूल है। और दोस्तों आप सेफ रहें। और दोस्तों मेन चीज़ की आप अपना पैसा कभी भी इमरजेंसी वाला पैसा इसमें इन्वेस्ट ना करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों करंट न्यूज़ पाने के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल है उसको ज्वाइन करें, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दी है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।